दुनिया में ऐसे बहुत सारे जीव जंतु हैं जिन्हें आप देखा नहीं होगा। देखने तो दूर, शायद आप इन सब का नाम भी नहीं जानते होंगे। इस वीडियो में कुछ ऐसे ही जीव जंतु के बारे में बात करने वाले हैं जो दिखते हैं बदसूरत और गंदे। दुनिया में ऐसे कई जानवर हैं जिसकी बनावट अजीबोगरीब है। इनमें से किसी के पैर बड़े और मुंह छोटा है तो किसी की नाक बहुत ही लंबी है। वहीं कुछ तो ऐसे भी हैं जिन्हें देखकर लगता है कि उनकी आंखें बाहर निकली है। इनमें से कुछ जानवर समुद्र की गहराई में रहते हैं तो कोई पेड़ की डालियों पर। हालांकि यह जानवर किसी को नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, लेकिन यदि इन पर कोई हमला करे तो अपना बचाव करना ये अच्छे से जानते हैं। तो बने रहिए इस वीडियो के अंत तक। Purple pig frog. Purple pig frog देखने में अजीबोगरीब लगता है। बैंगनी मेढक की नाक सुअर की तरह है। इसका शरीर बड़ा और पैर छोटे हैं। ये ज़्यादातर ज़मीन के अंदर रहते हैं। इस बैंगनी मेढकों का विकास 130 मिलियन साल पहले हुआ था, लेकिन अब इनकी जनसंख्या में गिरावट आ रही है। ये ज़्यादातर मेडागास्कर में पाया जाता है। पैसिफिक लैम्प्रे, इनके दांत बड़े होते हैं। ये देखने में वैक्यूम क्लीनर पाइप की तरह दिखते हैं। ये एक प्राचीन परिवार की मछली की सदस्य है। ये नॉर्थ अमेरिका के पैसिफिक कोस्ट और एशिया में पाई जाती है। अस्कट्रोडम मेढक, ये मेढक पानी में पाए जाते हैं। इस प्रजाति के मेढकों की त्वचा लटकी हुई होती है। अपनी अजीबोगरीब त्वचा के कारण ही ये मेढक टिटिकाका झील में रह पाते हैं। दुनिया भर के विचित्र चिड़ियाघरों में इस मेढक को रखा गया है ताकि प्रजनन की कोशिश की जा सके, लेकिन अभी इसमें सफलता नहीं मिली है। लाल मुंह का उकरी, इसे बाल्ड उकारी भी कहा जाता है। ये लाल मुंह का उकरी है जो बंदर जैसा दिखता है। पेरू और ब्राज़ील के जंगलों में पाए जाने वाले इस उकरी की पूंछ 15 से 18 सेंटीमीटर होती है। इसके शरीर लंबे लंबे बालों से कवर रहता है, लेकिन इनके सिर पर एक भी बाल नहीं होते हैं। सिर गंजा होने के कारण इसकी खोपड़ी दिखाई देती है। एक्जोलोट मछली, मैक्सिको में पाई जाने वाली ये मछली ज़्यादातर पानी में अपने पैरों पर चलती है। यदि इनके निवास की जगह पर पानी सूख जाए तो ये नए घर की खोज में निकल जाती है। क्यूबा सोलेनोडोन, ये दिखने में चूहे की तरह होते हैं और इनके दांत बहुत नुकीले और जहरीले होते हैं। ये ज़्यादातर नॉर्थ अमेरिका में पाए जाते हैं। ये धीमी गति से चलते हैं। सुलावेसी बाबी रूसा, सुलावेसी बाबी रूसा को सुअर हिरन भी कहा जाता है, जो सुलावेसी इंडोनेशिया के द्वीप में पाए जाते हैं। इनका चेहरा देखने में अजीब होता है। इनके नाक पर बड़े-बड़े दांत होते हैं। सैलामेंडर, चीन में पाए जाने वाले सैलामेंडर का शरीर चिकना और चमकदार होता है। ज़्यादातर सैलामेंडरों के अगले पैर में चार और पिछले पैरों में पांच उंगलियां होती है।
ओल्म, ये जीव ज़्यादातर गुफा में रहते हैं और अंधे होते हैं। यूरोप में पाई जाने वाली ये प्रजाति प्रदूषण होने के कारण धीरे धीरे खत्म हो रही है। चपटी नाक वाले बंदर, चपटी नाक वाले ये बंदर बहुत तेज तर्रार होते हैं। बंदरों की ये प्रजाति दुनिया में लुप्तप्राय है, लेकिन वर्तमान में ये वियतनाम में पाए जाते हैं। पोरोट फिश, ये मछली देखने में खूबसूरत होती है, लेकिन ये ज़्यादातर गंदे पानी में रहना पसंद करती है। ये फिजी और ईस्ट अफ्रीका में पाई जाती है। गिप्सलैंड, ये कीड़ा लंबा होता है और ऐसा कहा जाता है कि इसकी मोटाई आदमी के हाथ के बराबर होती है। ऑस्ट्रेलिया में इन केचुओं की खोज पहली बार 1870 के दशक में की गई थी। कैलिफोर्निया कोंडोर, कैलिफोर्निया कोंडोर 1980 से विलुप्त होने के कगार पर है। कैलिफोर्निया में पैदा हुआ कोंडोर अमेरिका का सबसे बड़ा पंछी माना जाता है। इनके पंख विशाल होते हैं। घोस्ट बैट, इनको चमगादड़ भी कहा जाता है। इसके नाक का आकार बहुत ही अजीब होता है। इनके पूंछ की लंबाई 11 सेंटीमीटर होती है। ये ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। डुगोंग, अमेरिका में पाई जाने वाले ये जीव मछली की प्रजाति के हैं। इनका मुंह उभरा हुआ होता है और आंखें बहुत छोटी-छोटी होती है। इस प्रजाति की मछली को पकड़ने पर प्रतिबंध लगा हुआ है। हैग फिश, इनके नुकीले दांत और जबड़ा बहुत मजबूत होता है। शिकारियों से बचने के लिए यह ज़्यादातर नाले में रहते हैं। बड़े सिर वाला कछुआ, यह कछुआ कंबोडिया, चीन, लाओस, म्यांमार, वियतनाम और थाईलैंड में पाया जाता है। यह प्रजाति अब विलुप्त होने की कगार पर है। सूंड वाला बंदर, क्या आपने कभी सूंड वाले बंदरों के बारे में सुना है? अगर नहीं सुना तो बता दें कि इंडोनेशिया में इस प्रजाति के बंदर पाए जाते हैं। इनके शरीर की लंबाई भी अजीब होती है। आपको कौन सा जीव जंतु सबसे ज़्यादा अजीब लगा, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताएं। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें। और अभी तक आपने Anokha Knowledge को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि वीडियो अपलोड होते ही नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।